लेंगे, दूसरे वाले को टी प्लस डेल्टा टी ले लेंगे इज इक्वल टू वन। तो ये आपके पास डेल्टा टी टी ज़ीरो है तो डेल्टा टी आपके पास वन आ जाएगा। ये आप दोबारा इसमें पुट करेंगे तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा। इसको आप इसमें पुट करें। पार्ट टू में, पार्ट टू में फिर टी ज़ीरो है और डेल्टा दो सेकंड वाले को हम लेंगे T plus delta T is equal to four. तो टी डेल्टा टी आपके पास क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। अब इसको दोबारा इसमें पुट करें तो ये आपका आंसर आ जाए। फिर पार्ट थ्री में भी ऐसे ही है, टी ज़ीरो है और ये सॉरी ये पार्ट थ्री था ये वाला, और फिर आप पुट करेंगे क्वेश्चन नंबर टू जो पार्ट टू है उसमें है टी ज़ीरो है और टी प्लस डेल्टा टी आपके पास आ जाएगा टू। इसमें आप टी डेल्टा टी की वैल्यू टू आ जाएगी, ये आप इसमें पुट करेंगे तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। अब इसका पार्ट बी दोनों क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर नाइन का भी और टेन का भी, क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन का पार्ट बी, उसमें नाइन के पार्ट बी में आपने फाइंड आउट करना है how long does it take for the ball hit to the ground, यानी एक बॉल को ऊपर उछाला गया है, ऊपर फेंका गया है, तो वो बॉल ऊपर से नीचे दोबारा ज़मीन को कब टच करेगी, कितने टाइम में दोबारा जो है वो ज़मीन को टच करेगी, वो टाइम बताना है आपने। तो जब बॉल को ऊपर फेंका, ये ये चेक, ये ये आप इसको अर्थ ले लें, ज़मीन ले लें, ये बॉल है, बॉल को ऊपर फेंका गया, ये हाइट है एच, ये जो दोबारा बॉल वापस नीचे आएगी। अब ये ऊपर जाके बॉल नीचे आने का जो टाइम है ये हमने फाइंड आउट करना है कि नीचे कि दोबारा किस टाइम पे टच करेगी ज़मीन को। तो ये जब ज़मीन को टच करेगी तो एच टी आपके पास क्या हो जाएगा, एच हाइट आपके पास ज़ीरो हो जाएगी। तो आप इसको minus sixteen T square plus one twenty eight T को ज़ीरो के बराबर ले लेंगे। हाइट ज़ीरो है ना।